Hello friends, welcome to Kajal's kitchen. मसाले की सीज़न आते ही हम सारे मसाले को स्टोर करते हैं, तो सोचा कि क्यों हम हींग को भी स्टोर करें। ऐसे तो हमें मार्केट में हींग का पैकेट आसानी से मिल जाता है, तो ये सस्ते में मिलता है और हमें जो पैकेट लाते हैं वो बहुत महंगे पैकेट होते हैं। 2000 से लेकर 2500 तक वन के जी ग्राम हींग मिलती है। तो ये सिर्फ 750 में हम वन के जी हींग का ऐसे पीसेस ला के रख सकते हैं। तो चलिए आज मैं आपको दिखाती हूँ हींग कैसे स्टोर करें। तो यहाँ मैंने वन के जी ग्राम जितनी हींग के ऐसे पीसेस ले लिए हैं, ये मार्केट में आसानी से आपको मिल जाएंगे। तो इसे हम ऐसे पीसेस लेकर हम इसको बढ़िया से क्रश करके कैसे रखेंगे और पूरे साल के लिए इसे हम कैसे स्टोर करिए। तो चलिए यहाँ मैंने ये ले लिया है, इसके अंदर हम डाल के इसको छोटा-छोटा टुकड़ा में हम इसको कर देंगे। तो यहाँ हम इसको बराबर से छोटे-छोटे टुकड़ों में पहले कर देंगे, इससे बाद में हम ग्राइंडिंग जार के अंदर हम डाल के सारे हींग को पाउडर कर देंगे। सारे मसाले को कैसे स्टोर करें वो आपको देखना है तो प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताना, वो मेरी वीडियो मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगी। तो यहाँ हमारे सारे छोटे-छोटे टुकड़ों में बिल्कुल इस तरह से हमें इनके छोटे-छोटे टुकड़े बना देने हैं। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि हमने सारा हींग को बिल्कुल इस तरह से पहले क्रश कर लिया है और छोटे-छोटे टुकड़े बना दिए हैं। तो इसको हम एक ग्राइंडिंग जार के अंदर डाल देंगे। थोड़े-थोड़े टुकड़े ही इसके अंदर डालने हैं। तो यहाँ हम एक से टू स्पैचुला इसके अंदर डालेंगे। थोड़े थोड़े से ही लेने हैं और चटनी मेकर वाला जो जार होता है इसके अंदर ही हम हींग को क्रश करेंगे। तो चलिए इसको हम क्रश करते हैं। तो आप देख सकते हैं कि बढ़िया सी हींग हमारी क्रश हो चुकी है, एकदम फाइन पाउडर हमें बनाना है। तो इसको हम एक प्लेट में ले लेंगे, एक छन्नी लेंगे, इसकी मदद से हमें हींग को छन्नी की छान लेना है परफेक्टली, जिससे हमारा एकदम फाइन पाउडर बनकर तैयार होता है। इसमें बढ़िया सी स्मेल भी आती है और बाज़ार के पैकेट से बहुत अच्छी हींग मिलती है। तो इसको हम बिल्कुल परफेक्टली इस तरह से छान लेंगे।
एकदम बढ़िया से हींग ये बनकर तैयार होती है। आप ज़रूर ट्राई करना। बाहर की हींग लाना आप भूल जाएँगे। सालों साल ये हींग आप स्टोर करके रख सकते हैं। तो बढ़िया से हमारी हींग है वो छन ली है और ये जो छनने के बाद ये जो बचा है इसको हम फिर से ग्राइंडिंग जार के अंदर डालकर इसको भी हम क्रश कर देंगे, जिससे कोई भी हींग हमारी वेस्ट ना हो। तो चलिए इसको भी हम छान लेते हैं। बढ़िया सी हींग हमारी छन भी चुकी है और क्रश भी हो चुकी है। तो चलिए इसको हम स्टोर कैसे करें, मैं आपको वो दिखाती हूँ। तो यहाँ हम एयर टाइट कंटेनर ले लेंगे। इसके अंदर हमें पूरे साल के लिए इसके अंदर कुछ भी ऐड नहीं करना है, तो भी एक साल के लिए तक बिल्कुल ख़राब भी नहीं होंगी और बढ़िया से रहेंगी। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ हमने एक कंटेनर ले लिया है। इसके अंदर हम सारे हींग को बढ़िया से डाल देंगे। हींग के फ़ायदे तो बहुत है, इसलिए हम इसे स्टोर करके रखें वही अच्छा है। सारे मसाले हम वैसे तो स्टोर करते ही है, पर हींग स्टोर नहीं करते हैं। हम तो हर साल करते हैं, पर इसलिए मैंने आपको दिखा दिया है कि hing ko kese store kare. तो बढ़िया से हम इसके अंदर सारी हींग को डाल देंगे। आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आ रही है तो प्लीज़ मेरी चैनल को लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलना। और मेरे चैनल पर आप नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। तो एकदम बढ़िया सी हींग हमारी भर भी चुकी है और बढ़िया सी बन भी चुकी है। तो यहाँ एक वन के जी ग्राम हमने लिया था, ये हमारा है वन के जी और चार सौ ग्राम का कंटेनर। इसके अंदर हमने सारी हींग को डाल दिया है और एकदम रूम टेम्परेचर में ही इसको रखना है। बढ़िया सी हमारी हींग रेडी होकर तैयार है। तो आपको कैसी ये रेसिपी लगी वो आप कमेंट करके ज़रूर बताना और आप भी ये स्टोर करना ना भूलना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।